मस्कार दोस्तों, घर में महिलाएं जब भी पायल पहनती हैं, तो उनकी छन छन पूरे घर में रौन अकला दीती है, लेकिन वे इसे सिर्फ 16 श्रिंगार के तौर पर ही पहनती हैं, तो चलिए, आज हम आपको बताते हैं इसके फायदे, स्वास्त के लिहाद से पायल बहुत ल प्रशानियों को दूर करने के लिए बहतर मानी जाती हैं, चुंकि ये पैरों में रगड़ती रहती है, इसलिए पायल के धातू के तत्व तवचा से होते हुए शरीर के अंदर प्रवेश करते हैं, जिससे पीठ, घुटनों के दर्द, एडी और हिस्टीरिया अधी रोगो और पैरों के सुजन से प्राकृतिक तरीके से लाप मिलता है, पैरों में चांदी के पायल पहनने से महिलाओं में स्त्रीरोग संबंधी विकार, बांचपन, हार्मोनल असंतुरन और प्रसुती संबंधी दिक्कतें दूर होती हैं, वहीं इसे शरीर की उर्जा हमेशा बनी रहती है, चांदी कैसी बहुमूले धातु है जो शरीर की उर्जा को कभी बरबाद नहीं होने देती, ये शरीर से निकलने वाली उर्जा को दुबार से शरीर में लोटा देती है, चांदी के पायल पहनने से शरीर के प्रतिरक्षा शक्ती भी बढ़ती है, कहते हैं कि ये श प्राइट बढ़ने की गती को रोकती है वास्तु के नुसार पायल की छनक नेगिटेव उर्जा को दूर करती है चांदी के पायल पैरों से घर्षण करके पैरों की हड्डिया मस्बूत बनाती है पैरों में पायल पहनने से महिला की इच्छा शक्ती मस्बूत होती है यही चांदी के थंड़े होते हैं मानते हैं कि मनुष्य का पैर गर्म होना चाहिए और सिर थंड़ा रहना चाहिए इसलिए महिलाओं को सिर पर सोना और पैरों में चांदी के गहने ही पहनने चाहिए अगर ऐसा किया जाए तो चांदी की थंड़क सिर में पहुंचेगी और पैर सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताएं धन्यवाद